जय हिंद दोस्तों, अब की बार कौन कौन से सेंटर में सबसे ज़्यादा वैकेंसी आएंगी, ये सवाल काफ़ी बच्चों का था और हमने आपको बताया भी था भाई इस इस सेंटर में अधिक वैकेंसी आएंगी और कुछ वैकेंसी कुछ कंफर्म नहीं होती है, वो सीओ के ऊपर होती है कि हमको कितनी वैकेंसी अपने सेंटर में देनी है। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको बिहार रेजिमेंट सेंटर की जो रिलेशन भर्ती हुई थी उसका रिजल्ट आ चुका है जीडी वाले बच्चों का। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि इसमें टोटल कितनी वैकेंसी आई है। अगर आप सुनोगे तो आपका भी दिल खुश हो जाएगा और आप अगली बार भर्ती के लिए इस सेंटर में ज़रूर जाओगे। तो आपको सबसे पहले दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। यहाँ पर आपका रेड बटन है और साथ में आप इस बेल के आइकन को भी ऑल पर सेट कर लेना। और दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं तो साइड में आपको चार्ट दिख रहा है हमारा Instagram id का, तो आप प्लीज़ उसे ज़रूर फॉलो कर लेना, आपको वहाँ पर अपडेट मिलते रहते हैं और आगे चल के मैं अपडेट देता रहूँगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर ये है बिहार रेजिमेंट सेंटर जो कि आपका दानापुर कैंट है, ठीक है, जो आपका सेंटर है। इसमें दोस्तों इस पेज में अगर आप देखोगे तो टोटल 117 वैकेंसी है। और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इसमें अदर के बच्चों को कितना लिया गया है, ठीक है। और ये है दोस्तों सेकंड पेज, और अगर आप इसमें देखोगे तो दोस्तों इसमें भी दोस्तों 120 वैकेंसी है, ठीक है। और जिन जिन भाइयों का यहाँ पर अदर वाले बच्चों का चांस हो गया है तो वो हमें मैसेज कर देना, क्योंकि हमको भी कंफर्म पता चल जाएगा इतने बच्चे लगे हैं। और जिनका ये सेल्फ सेंटर है वो भी हमें मैसेज कर देना कि भाई मेरा सिलेक्शन हो गया है, मेरा सेल्फ सेंटर था, मेरा इस सेंटर में सिलेक्शन हो गया है। अब दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, ये है तीसरा पेज। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो दोस्तों हमने यहाँ पर लिखा हुआ है कि टोटल कितनी वैकेंसी आपको हर पेज में मिल जाएगी देखने के लिए, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों ये सेकंड पेज था, इसमें 120 वैकेंसी है। और दोस्तों ये है आपका फर्स्ट पेज, इसमें दोस्तों आपकी 117 वैकेंसी है, ठीक है। अब दोस्तों टोटल मिलाकर आपकी यहाँ पर वैकेंसी हो जाती है 307, ठीक है। तो दोस्तों इसमें अगर आप देखोगे तो जीडी में ओनली सिर्फ जीडी में यहाँ पर दोस्तों आपकी 107 वैकेंसी आपको देखने को मिलती है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा जो आप यहाँ पर देख ये सेंटर है ठीक ठाक है, तो आप इस सेंटर में अगली बार भर्ती के लिए ज़रूर जाना, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ दोस्तों, इसमें समथिंग तीस परसेंट तीस परसेंट अदर बच्चों का सिलेक्शन इस सेंटर में हुआ है। तो भाइयों अगर आप अगली बार भर्ती के लिए जाओ तो दोस्तों इस सेंटर में ज़रूर जाना, क्योंकि इस सेंटर में आपका चांस हंड्रेड परसेंट है। तो उम्मीद करेंगे आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। नीचे आपका रेड बटन है। आपसे उम्मीद करते हैं। जय हिंद।